ज़्यादातर उन लोगों को कैंसर होता है जो स्मोकिंग करते हैं, जो तंबाकू बहुत खाते हैं, जो ऐसी चीज़ें लेते हैं जो बहुत एसिडिक हो। कहने का मतलब है कि वो चीज़ें जो ली जा रही हैं सिस्टम के अंदर, अगर वो बहुत एसिडिक हैं, बहुत एक्सट्रीम एसिडिक हैं, तो उससे कैंसर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। सेवेंटी एटी परसेंट चांसेस बढ़ जाते हैं। अब खास करके गले का कैंसर किस किन लोगों को सबसे ज़्यादा होता है? उन लोगों को गले का कैंसर सबसे ज़्यादा होता है जो तंबाकू मुंह में रखते हैं और यहाँ तक कि रख करके सो जाते हैं, अंदर रख करके उस रस को इनटेक करते रहते हैं और उससे उनके मन को सुकून मिलता है, मस्तिष्क को सुकून मिलता है। ऐसे लोगों को गले का कैंसर, मुंह का कैंसर सबसे ज़्यादा देखा गया है, क्योंकि उस समय इस अवस्था में हमारा लार जो प्रोड्यूस होती है उस, उस लार को हम एसिडिक कर देते हैं और उस लार को यदि हम एसिडिक कर देते हैं तो वो हीलिंग कैपेसिटी नहीं, हीलिंग कैपेसिटी उसकी कम हो जाती है या बिल्कुल ना के बराबर हो जाती है। और वो जब इनटेक करते हैं तो क्षार नहीं इनटेक करते, एसिड फॉर्म में ही उसको इनटेक करते हैं। अगर हम रात में इस, इस एरिया को लार के साथ हील नहीं कर पाए और इसके अंदर एसिड की ही इनटेक कंटिन्यूअस और कई सालों तक बनाए रखे तो निश्चित तौर पर इस एरिया में नहीं बल्कि इस एरिया में भी कैंसर होने के 90% चांसेस बढ़ जाते हैं। इसीलिए कोई भी व्यक्ति यदि टोबैको यूज़ भी करता हो तो वो कम से कम मुंह में रख करके सोए ना। यदि वो सोता है तो उसके चांसेस बढ़ जाएंगे। अगर वो खाता है तुरंत थूक दे, मुंह को क्लीन पूरी तरह से करे और फिर थोड़ी बहुत डीप ब्रीदिंग कर ले, अनुलोम विलोम कर ले, ऐसी ब्रीदिंग करे और ऐसी इनटेक करे सलाइवा की, ज़्यादा मोर इनटेक करे जिससे जो सलाइवा है अर्थात अल्कलाइन है, अल्कलाइन की इनटेक हो जाए ताकि वो न्यूट्रल कर दे। अल्कलाइन हमेशा अंदर के कीटाणुओं को, अंदर के उस नेगेटिविटी को मारने के लिए सक्षम है, लेकिन अगर उस अल्कलाइन को हमने एसिडिक बना दिया तंबाकू खा करके तो वो मारने की क्षमता खो देता है और ऐसे ऐसे रोग प्रोड्यूस करना शुरू कर देता है जो लाइलाज है।
इसीलिए आप अपने अल्कलाइन, आप अपने लार के महत्व को समझें और लार को जितना प्योर फॉर्म में खा सकें वो बेहतर है, वो सबसे अच्छा है। उससे हमारा बहुत सारी बीमारी।